परिचय। हेलो विद्यार्थियों, जरा इस तस्वीर को देखो। ये दिखाती है कि एक लड़का क्रिकेट खेल रहा है। क्या आप जानते हैं कि बैट कितना लंबा होता है? हम अपने दांत साफ़ करने के लिए टूथब्रश का इस्तेमाल करते हैं। क्या आप जानते हैं कि टूथब्रश कितना लंबा होता है? आइए आज ये जानें कि अलग-अलग चीज़ों की लंबाई कैसे मापी जाती है। आओ सीखें। चीज़ों की लंबाई जान पाना, पैमाने की मदद से लंबाई को मापना। लंबाई। दोस्तों, जरा इस तस्वीर को देखो। ये एक बाँस है। बाँस के दो छोर होते हैं। बाँस की लंबाई जानने के लिए हम इसे एक से दूसरे छोर तक मापते हैं। लंबाई। इस पेंसिल बॉक्स को देखो। इस पेंसिल बॉक्स की लंबाई है इसके एक से दूसरे छोर तक। जरा इस कंप्यूटर स्क्रीन को देखिए। क्या आप कंप्यूटर स्क्रीन की लंबाई का पता लगा सकते हैं? जी हाँ, कंप्यूटर स्क्रीन की लंबाई उसके एक से दूसरे छोर तक होती है। स्केल या पैमाना। पुराने समय में चीज़ों की लंबाई लोग अपने हाथ, बाजू या अपने पैरों से मापते थे, लेकिन इन तरीकों से सही लंबाई नहीं मिल पाती थी। बाद में पैमाने और measuring टेप का इस्तेमाल किया गया ताकि चीज़ों की सही लंबाई जानी जा सके। जरा इस तस्वीर को देखिए। ये एक रूलर है जिसे पैमाना भी कहा जाता है। इसका इस्तेमाल pencil, pencil box, eraser, photo frame और आईने जैसी छोटी चीज़ों की लंबाई मापने के लिए किया जाता है। पैमाने का इस्तेमाल। जरा इस पैमाने को देखिए। इसके किनारे पर कई विभाजन हैं। हर विभाजन एक सेंटीमीटर के बराबर है। ये संख्याएँ शून्य से पंद्रह तक लिखी हैं। शून्य से पाँच तक का मतलब है पाँच सेंटीमीटर। शून्य से ग्यारह तक का मतलब है ग्यारह सेंटीमीटर। शून्य से पंद्रह तक का मतलब है पंद्रह सेंटीमीटर।
मापन एक। क्या आप जानते हैं कि पैमाने की मदद से किसी माचिस की लंबाई कैसे मापी जाती है? माचिस को पैमाने के नज़दीक रख दीजिए और इसका एक छोर शून्य पर होना चाहिए। माचिस के दूसरे छोर पर लिखी संख्या को पढ़िए। ये संख्या है पाँच। इसलिए माचिस पाँच सेंटीमीटर लंबी है। मापन। आइए अब एक पेंसिल शार्पनर को मापते हैं। शार्पनर को एक पैमाने के नज़दीक रखिए और इसका एक छोर शून्य यानी ज़ीरो पर होना चाहिए। शार्पनर का दूसरा छोर तीन पर है, इसलिए इस शार्पनर की लंबाई तीन सेंटीमीटर है। आओ खेलें। इस तस्वीर को ध्यान से देखें और सही जवाब पर क्लिक करें। हमने क्या चर्चा की? पैमाने के ज़रिए हम किसी चीज़ की सही लंबाई माप सकते हैं।